Hello friends, welcome all students of NUMERIC YouTube channel पे। डिस्कस करते हैं स्टैटिस्टिक्स के क्वेश्चन के बारे में, proximity index value यानी पी आई वी मेथड के बारे में, ठीक है। इस क्वेश्चन से भी रैंक फाइंड आउट करते हैं। तो इस क्वेश्चन का यानी कि जो क्वेश्चन इसका है वो सेम क्वेश्चन यही है, ठीक है। इस क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, रैंक निकालते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन है। इसमें क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप यानी कि हमने पिछले वीडियो में यानी कि टॉपसिस में समझाया था कैसे नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स निकालते हैं, ठीक है। तो सेम वही चीज यहाँ पे भी कॉमन चलेगा। अगर आपने वो वीडियो देखी नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप उसे जाके देख सकते हो, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे हम क्या करेंगे, नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स निकालेंगे, ठीक है। हमने पूरा उसमें समझा रखा है कि कैसे निकालते हैं। आप ऐसे क्या करोगे, नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स निकालोगे, ठीक है। जब आपकी नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स आ जाएगी निकल के, ठीक है, तो आपके पास जो मैट्रिक्स निकल के आएगा, ठीक है, आपके पास नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स, वो आपके पास ये वैल्यू आएगी, ठीक है। जब आप नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स निकालो आपके पास ये वैल्यू पूरी आ जाएगी, ठीक है। एंड देन इसके बाद आपको निकालना होगा वेटेड नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स, ठीक। यहाँ तक तो सेम है आपके क्वेश्चन, ठीक है। यानी कि जो पिछला क्वेश्चन मैंने बताया उसमें भी यहाँ तक क्या है, ये क्वेश्चन सेम है, ठीक है। इसके आगे क्या होगा, चेंजिंग होगी। यहाँ से आपको वेटेड proximity index value निकालना होगा, जिसकी value V I J equal to N I J into W I J, ठीक है। फॉर सी वन के लिए यानी कि डब्ल्यू आई जे से, यानी कि जितने भी सी वन के वैल्यू हैं सबको क्या करोगे, डब्ल्यू सी वन से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। सी टू को डब्ल्यू सी टू से और सी थ्री को डब्ल्यू सी थ्री से और सी फोर को डब्ल्यू सी फोर से। ये मैंने ये प्रोसेस जो है वो कई सारे क्वेश्चन में कॉमन चला, ठीक है। आप C one, W C one, W C two, W C three, W C four की वैल्यू आप याद कर लो, वही वैल्यू सेम चलेगी, ठीक है। आपको सब में मल्टीप्लाई करना होगा। आप जब मल्टीप्लाई कर लो उसके बाद आपको निकालना होगा वेटेड proximity index value, ठीक है। इसको हम निकालेंगे, ठीक है, यू आई जे यानी कि maximum value V I J minus V I J, और यहाँ पे यानी कि जब ये प्लस का होगा, ठीक है, और जिसमें माइनस का होगा उसमें क्या करोगे, V I J minus minimum V I J if J जो का बिलोंग करेगा जे माइनस में, ठीक है। अब इसको हम समझते हैं कैसे निकालेंगे। जो हमारी मैक्सिमम वैल्यू आएगी कॉलम की, ठीक है, उसमें से जो भी वैल्यू है सबको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक। जो भी मैक्स, जो भी जिस भी कॉलम को निकाल रहे हैं, हम यहाँ पे सी वन का और सी फोर का बताएँ, ठीक है। जो हमारा सी वन है, सी वन, सी टू और सी थ्री का सेम चलेगा, मैक्सिमम वैल्यू माइनस मतलब जो वैल्यू आपके पास है, ठीक है, यानी कि जो मैक्सिमम वैल्यू आप निकालोगे, जैसे यहाँ पे आप क्वेश्चन में, ठीक है, आप क्या करोगे, जो मैक्सिमम वैल्यू है उसमें से माइनस करोगे। जब आप सी फोर में जाओगे, ये क्या है, सी फोर माइनस में है, ठीक है, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू लोगे, फिर उसमें से मिनिमम जो हमें पहले वैल्यू लोगे, जिस रो को, जिस कॉलम को हम कर रहे हैं उस कॉलम की वैल्यू माइनस मिनिमम वैल्यू जो है उसका, ठीक है, उससे माइनस कर दोगे तो आपके पास ये वैल्यू निकल के आएगी।
यहाँ पे जो आपके पास वैल्यू निकल के आएगी, ये पूरी आपके पास क्या हो जाएगी, वैल्यू आ जाएगी। क्या किया था इसमें, यानी कि हमको माइनस करना था, ठीक है। एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ, यानी कि जो मैक्सिमम वैल्यू होगा, ठीक है, जैसे आपने नॉर्मलाइज डिसीजन मैट्रिक्स निकाला था, ठीक है, वहां की जो मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक, उस मैक्सिमम वैल्यू को आपको क्या करना होगा, ठीक, नहीं नहीं, आपको जब आपने जब वेटेड अप्रोक्सीमेटली इंडेक्स वैल्यू निकाली थी, ठीक है, वहां पे जो आपके पास ये वैल्यू आया था, ये देखिए सी वन और सी टू सी फोर निकालोगे तो सी वन में जो मैक्सिमम वैल्यू आएगा, ठीक है, उसको लोगे और फिर जो आपकी वैल्यू फर्स्ट वाली वैल्यू होगी, ठीक है, उसको आप क्या करोगे, माइनस करोगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये वैल्यू मैंने यहाँ पे लिखा, same maximum value C one के लिए कॉमन चलेगा, एक ही होगी, फिर आप माइनस करोगे, ठीक है, तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। आप क्या करोगे, ऐसे से सबको माइनस करते हुए जाओगे, ठीक है, तो आपके पास पूरी वैल्यू आ जाएगी। और सी फोर में चेंज होगा, सी फोर में क्या करोगे आप, पहले वो वैल्यू लिख के चलोगे तो जो आपने फाइंड आउट किया है, ठीक है, यानी कि जैसे सी फोर की ये वैल्यू आई है, इसको आपने फाइंड आउट किया है, ठीक है, तो उस वैल्यू को ले लोगे और जो मिनिमम वैल्यू होगा उसमें उसको माइनस करोगे, ठीक है, तो आपके पास पूरी ये वैल्यू निकल के आ जाएगी। एंड देन आप निकालोगे प्रॉक्सिमिटी इंडेक्स वैल्यू, ठीक है, एंड रैंक। जो प्रॉक्सिमिटी इंडेक्स वैल्यू होती है उसको निकालने के लिए D I equal to summation of J equal to one to N U I J, ठीक है, यू आई जे यानी कि जो आपके पास पूरी वैल्यू आई है इसको, ठीक है, आपको करना होगा इसको पूरे को ऐड कर दो, ठीक है, नॉर्मली आप ऐड करोगे ऐसे, इसको ऐड कर दो, इसको ऐड कर दो, इसको, इसको ऐड कर दो, जब आप सबको ऐड करोगे, ठीक है, तो आपके पास D one, D two, D three, D four की वैल्यू निकलती हुई आ जाएगी, ठीक है, तो आपके पास ये पूरी वैल्यू निकल के वहां पे आएगी, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो सबसे लोएस्ट वैल्यू आ रहा है, ठीक है, यानी कि इसमें पी आई वी में क्या करते हैं, जो सबसे लोएस्ट वैल्यू होता है, ठीक है, उसमें उसी को रैंक फर्स्ट नाम देते हैं। यहाँ पे सबसे लोएस्ट वन है, इसके बाद ये है, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, ठीक है। यहाँ पे the first rank of this problem is A four on the basis of lowest value of proximity index. Proximity index की जो लोएस्ट वैल्यू है उसको क्या करेंगे, रैंक वन नाम देंगे, ठीक है।